विश्व पर्यावरण दिवस। हमारे आसपास चारों तरफ वातावरण में एक प्राकृतिक आवरण फैला हुआ है, जिसके कारण ही हम सफलतापूर्वक जीवन जी पाते हैं और यही प्राकृतिक आवरण पर्यावरण के नाम से जाना जाता है। पर्यावरण ही जीवन का कारण है और इससे ही हर संसाधन उपलब्ध होते हैं। प्रत्येक सजीव प्राणी को जीने के लिए पर्यावरण के सबसे अधिक आवश्यकता होती है। पर्यावरण हमें वायु, जल, धरती, आकाश एवं अनुकूल वातावरण उपहार स्वरूप भेंट में प्रदान किया है। पर्यावरण द्वारा दिए गए इस उपहार का प्रत्येक जीवनधारी भरपूर उपयोग करता है, लेकिन आज के आधुनिक दौर में धीरे धीरे हमारा पर्यावरण प्रदूषित होते जा रहा है। हमारा देश इतना विकास कर चुका है, लेकिन आज भी हमारा पर्यावरण पूरी तरह से सुरक्षित नहीं है। पर्यावरण जीवन का सबसे बड़ा प्राकृतिक संसाधन हमें उपलब्ध करवाता है। चारों ओर से हम पर्यावरण से घिरे हुए हैं। यह हमें बढ़ने एवं विकास में सहयोग देता है। पर्यावरण हमें यह सब कुछ प्रदान करवाता है जिसके बिना जीवन संभव नहीं है। वायु, प्रकाश, जल एवं जीवन के लिए प्रत्येक आवश्यक संसाधन हमें पर्यावरण से ही प्राप्त होते हैं, लेकिन इसके प्रतिकार में पर्यावरण हमसे भी सहायता की अपेक्षा रखता है, जिसके माध्यम से हमारा ही पालन पोषण अच्छी तरीके से हो सके और जीवन कभी भी नष्ट ना हो। बढ़ती तकनीकों के कारण प्रत्येक दिन प्रकृति तत्व को अस्वीकार किया जा रहा है और पर्यावरण को नुकसान पहुंच रहा है। पृथ्वी पर जीवन की संभावना को बनाए रखने के लिए सबसे अधिक आवश्यक है पर्यावरणीय वास्तविकताओं को बनाए रखना। पूरे ब्रह्मांड में पृथ्वी एक ऐसा ग्रह है जिस पर जीवन मौजूद है। वर्षों से पर्यावरण संरक्षण के लिए हर साल पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मनाया जा रहा है। इस दिन लोगों में पर्यावरण सुरक्षा के लिए जागरूकता फैलाने के लिए कई तरह की गतिविधियां की जाती है। इसके साथ ही साथ पर्यावरण स्वच्छता के लिए भी इस दिवस को दुनिया भर में मनाया जाता है। विश्व पर्यावरण दिवस पर कई तरह के समारोह आयोजित किए जाते हैं और इन समारोह में लोगों को पर्यावरण सुरक्षा के लिए जागरूक किया जाता है। इन गतिविधियों के द्वारा यह बताया जाता है कि हमारी किन बुरी आदतों के कारण पर्यावरण को नुकसान पहुंच रहा है और कोशिश की जाती है कि ऐसी आदतों को छोड़ा जा सके जिससे पर्यावरण को हानि पहुंचती हो। पृथ्वी पर निवास करने वाले प्रत्येक व्यक्ति को पर्यावरण सुरक्षा के लिए अपना दायित्व निभाने की आवश्यकता है। यदि प्रत्येक व्यक्ति पर्यावरण की सुरक्षा के लिए छोटा सा भी कदम उठाता है तो बहुत ही सरल तरीके से पर्यावरण को सुरक्षित रखा जा सकता है। इसके लिए यह आवश्यक है कि जो तत्व पर्यावरण को हानि पहुंचाते हैं उन्हें वहीं फेंका या नष्ट किया जाए जहां उसका निर्धारित स्थान है। इसके अतिरिक्त प्लास्टिक के उपयोग पर भी रोक लगाने की आवश्यकता है। पुरानी बेकार वस्तुओं को फेंकने के बजाय नए तरीके से उसका उपयोग किया जाए तो भी पर्यावरण सुरक्षा में हमारी भूमिका हम अच्छी तरह से निभा सकते हैं। यदि प्रत्येक मानव पर्यावरण के प्रति अपनी जिम्मेदारियों को समझकर पर्यावरण सुरक्षा में अपनी भूमिका निभाता है तो पर्यावरण को प्रदूषित होने से रोका जा सकता है। इसके लिए कुछ बातों पर ध्यान देने की आवश्यकता है, जैसे कि पानी की बर्बादी न करें, ऊर्जा एवं बिजली की बचत करें, प्रतिदीप्त प्रकाश को निर्मित करें। इसके अतिरिक्त अन्य कई ऐसे छोटे छोटे कदम हैं जिनके माध्यम से पर्यावरण को सुरक्षित किया जा सकता है। Thank you, धन्यवाद मित्रों।